नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
Director विवेक अग्निहोत्री the Kashmir files के बाद अपनी अगली फिल्म द वैक्सीन वार को लेकर चर्चा में है। यह फिल्म 28 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। हाल ही में इस फिल्म की प्रोड्यूसर और एक्टर पल्लवी जोशी ने बातचीत के दौरान डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री की सोच पॉलिटिकल है बताया। उन्होंने इंडस्ट्री के बदले हुए बर्ताव के बारे में भी बात की और कहा कि शायद द वैक्सीन वार के बाद जिंदगी फूलों की सेज की तरह न रहे। विवेक अग्निहोत्री की फिल्मों में लोग राजनीति जोड़ने लगते हैं। इस बात पर पल्लवी ने कहा, विवेक पॉलिटिकल फिल्में बनाते हैं क्योंकि उनकी रुचि है। अगर लोग ऐसा समझते हैं तो बिल्कुल सही समझते हैं, लेकिन हाँ, जिस तरह से कुछ लोग रिएक्ट करते हैं उससे मुझे आपत्ति है। पल्लवी जोशी ने मात्र 4 साल की उम्र में फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था। द वैक्सीन वार के ट्रेलर लॉन्च के बारे में पल्लवी ने बताया कि जिस तरह से लोग ट्रेलर को पसंद कर रहे हैं वे बहुत शुक्रगुजार हैं। आगे फाइट की बात करते हुए कोविड के दौरान कुछ लोगों का ग्रुप था जो इस बात पर अड़ गया था कि विदेशी वैक्सीन ही हम लोगों को लेनी चाहिए। अगर वो वैक्सीन इंडिया में नहीं आएगी तो 40 करोड़ लोग इन्फेक्ट हो जाएंगे। हमारी पूरी फिल्म इसी के बारे में है।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।